नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके aluminium technical super channel में। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, एक और हमने जो है किचन बनाई हुई है, इसमें आपको दिखा दूँ। अभी तैयार नहीं की, तैयार कर रहा हूँ, अभी फ्रेमिंग की हुई है और अभी हम काफ़ी इसमें फिटिंग बकाया रह गई है। तो मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ और बाकी आपको कंप्लीट करके मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से जो है इसको हमने कंप्लीट किया हुआ है। आप देख सकते हैं ये हमने बास्केट इस तरह से लगाई हुई। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी पल्ले नहीं लगाए हुए, पल्ले भी आपको लगा के दिखाते हैं और सारा कंप्लीट करके दिखाते हैं। ये देख सकते हैं वैसे डिज़ाइन हमने ये बनाया हुआ है अभी। और ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो है हमने बिल्कुल कंप्लीट कर दी है सीट लगा के। आपको पता है पहले भी हमने काफ़ी किचन की वीडियो डाली हुई है। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे सेल्फ लगाई हुई है ट्यूब लगा के और फोल्ड पल्ला रखा हुआ है कोने में। ये देख सकते हैं जो आपको खाली जगह दिख रही थी, यहाँ पे हमने इस तरह से पल्ले लगा दिए हैं बना के। और ये जो आपको खाली दिख रहा था, यहाँ पे हमने ये फोल्ड करके सीट लगा दी है, अंदर से हमने राउटर मार के। और यहाँ पे थोड़ा सा टेढ़ापन था तो मैंने भी सीट को भी अंदर से राउटर निकाल के थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया है। और साथ में ही आपको ये देख सकते हैं, ये जो हमने साइड वाली दिखाई है आपको, ये देख सकते हैं यहाँ पे जो हमने फ्रंट में जो हमने इस तरह से ये देख सकते हैं बास्केट लगाई हुई है। ऊपर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने बास्केट लगाया हुआ है। और इसमें जो हमने पल्ले बनाए हुए हैं वो दो इंची एक इंची ट्यूब में बनाए हुए हैं। चैनल आप देख सकते हैं, चैनल भी हमने हरीसन कंपनी का, बढ़िया कंपनी का लगाया हुआ है। और इस तरह से आप देख सकते हैं ये हमने जो है सारी ये देख सकते हैं, ये हमने इसमें बास्केट, बड़ी बास्केट लगाई हुई है, आ, आटे वाली ट्रंक जिसमें आराम से आ जाए। तो इसमें आप देख सकते हैं इस तरह से। और इसमें अगर आपको पता ही है कि हमने काफ़ी पहले भी वीडियो हमने काफ़ी बनाई हुई है किचन के बारे में, तो इसमें अगर आपको और भी वीडियो देखनी है, कोई समझना है कुछ कि आपने लगा के नहीं दिखाई, काफ़ी कमेंट आते हैं आपने लगा के नहीं दिखाया, बताया नहीं कैसे फिट करते हैं इसको, तो इसके लिए हमने काफ़ी वीडियो बना रखी हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके और वहाँ पे आप जाके वीडियो देख सकते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं ये हमने जो है नीचे का लगाया हुआ है। <coughs> साथ में ये देख सकते हैं सीट हमने वुडन लगाई हुई है। आप अपनी मर्ज़ी से अपनी अपना कलर चॉइस करके काफ़ी कलर इसमें आते हैं। सीट जो है ये एल्युमिनियम सीट है हमारी, एसीपी सीट, इसको हम वॉश कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। हम साफ़ सफाई के लिए इसको हम वॉश करके भी इसको हम साफ़ कर सकते हैं पानी के साथ, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, इसमें कोई सड़ना नहीं है, कोई गलना नहीं है। टोटल ये एल्युमिनियम में है। ये देख सकते हैं ये हमने इस तरह से आप देख सकते हैं नीचे के हमने यहाँ पे चार बास्केट लगाए हुए हैं छोटे वाले, एक हमने आटे के लिए बड़ा बीच में रखा हुआ है। और ये साइड वाला जो आपको दिखाया था ये इसमें हमने दो पल्ले रखे हुए हैं। और ये साइड में हल्का सा मोड़ था, इसमें भी हमने सीट मोड़ के फिक्स कर दी है। और ये फ्रंट का जो आप देख सकते हैं इसमें हमने, इसमें भी हमने एक चार इंची आप पल्ला देख सकते हैं, छोटा सा पल्ला हमने साइड में रखा हुआ है, ये भी हमने हिंजिस लगा के, डबल पल्ले के ऊपर पल्ला लगा के कोने में जो है, कोना जो हमारा होता है कोने के हिसाब से हमने इस साइड भी ऐसे कोने में हमने डबल पल्ला लगाया है और पिछली से और दूसरी साइड भी हमने कोने में डबल पल्ला ही लगाया है फोल्डिंग वाला, जिससे कि कोने में आराम से हाथ पहुँच जाए, आसानी हो जाए। और ये देख सकते हैं यहाँ पे हमने ये जो है अंदर की साइड हमने ये वाली बास्केट फिट की हुई है कोने में। ये हमारे कोने में हो गया, ये दो पल्ले हो गए, एक छोटा पल्ला बिल्कुल चार इंच का रखा हुआ है हमने, एक पल्ला इस तरह से बड़ा रखा हुआ है, ये देख सकते हैं आप। और ऊपर हमने कैचर भी इसमें लगाए हुए हैं सभी पल्लों में, जो हमारे हिंजिस पे पल्ले हैं, ओपन पल्ले हैं, इसमें हमने हिंजिस लगाए हुए हैं। सेक्शन इसमें दिखा दूं, इसमें जो हमने आउटर के लिए इस्तेमाल किया हुआ है ये आप देख सकते हैं, पौने दो इंची बाई पौने दो इंच का जो सेक्शन होता है वो हमने इस्तेमाल किया हुआ है। और सेल्फ को देख सकते हैं आप, बीच में इसमें एक हमने सेल्फ भी डाली हुई है। और इसमें हमने ट्यूब जो है सेल्फ के लिए जो हमने एक इंची डेढ़ इंची इस्तेमाल की हुई है और पल्लों के लिए हमने दो इंची एक इंची इस्तेमाल की हुई है। ऊपर भी हमने इसमें सीट रखी हुई है सामान के लिए और इसमें जो है काफ़ी हम वॉश कर सकते हैं पानी के साथ। और जो भी आप देख सकते हैं सामान काफ़ी भरा हुआ है, सीट में कोई दिक्कत नहीं है। और इस तरह से आप देख सकते हैं सामने ये जो फ्रंट में जो सबसे पहले मैंने आपको दिखाया, इसमें दो पल्ले हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा बर्तन धोते हैं उसके नीचे का जो है हम डस्टबिन के लिए हमने यहाँ पे एक सिंगल पल्ला रखा हुआ है। तो ये तो आप देख सकते हैं जो हमने नीचे का फ्रेमिंग की हुई थी, हमने इस तरह से सीट से कवर किया हुआ। और कैसे कवर किया हुआ है ये तो आपको पता है कि हमने काफ़ी वीडियो बना के डाली हुई है, तो आप किसी भी वीडियो को आप देख सकते हैं जिसमें मैंने काफ़ी समझाया हुआ है कि और दिखाया हुआ भी है, लगाते हुए भी दिखाया कि किस तरह लगानी है। तो ये आप देख सकते हैं नीचे का हो गया, ऊपर का जो आप फ्रेमिंग देख रहे थे सेम हमने इस तरह से देख सकते हैं, इसको भी हमने सीट के साथ एसीपी सीट जो होती है हमारी उसके साथ कवर किया हुआ है। इसमें भी काफ़ी क्वालिटी होती है एसीपी सीट में। और ये आपको एल्युमिनियम वाली शॉप पे एसीपी सीट का जो काम होता है वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि एसीपी सीट हमको किस क्वालिटी की चाहिए, कहाँ पे कैसे मिलेगी। तो ये आप एल्युमिनियम वाली शॉप पे जाके वहाँ पे आप पसंद कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं साइड में जो पल्ला था इसमें भी सेम हमने जो इसकी सेल्फों के लिए जो इस्तेमाल की हुई है वो सारी एक इंची डेढ़ इंची है। और जो पल्लों के लिए हमने इससे इस्तेमाल की हुई है इसमें हमने दो इंची एक इंची की। ये चिमनी का देख रहे हैं आप, चिमनी की जो जगह हमारी बीच में खाली थी ये भी हमने कट लगा के और इस तरह से हमने पूरी सीट का जो है बंद कर दिया है। और ये देख सकते हैं चिमनी की हमने जगह छोड़ दी हुई है, चिमनी हमारी जहाँ पे थी वहीं पे है, लेकिन हमने इसको ऊपर सीट से कवर कर दिया। हमने इसको पूरा फिक्स किया है ऊपर से नीचे तक। इसमें आप चाहें तो आधा फिक्स करके और आधा ओपन पल्ला रख के बीच में सेल्फ कर सकते हैं, लेकिन हमने पूरा फिक्स किया हुआ है। और ये आप साइड में देख सकते हैं इस तरह से जो है हमने इसमें भी दो सेल्फें डाली हुई हैं और इसमें भी पूरे में सीट लगाई हुई है। तो इस तरह से फेंस जो है आप कहीं भी कोई सी किचन जो है तैयार कर सकते हैं ऐसे डिज़ाइन बना के। तो और आपको अगर वीडियो समझ नहीं आता है तो काफ़ी वीडियो मैंने बना रखे हैं, वहाँ पे आप देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद आप सबका।